Hello everyone, welcome back to my channel Swaad Bhara kitchen beauty tips. Guys, मैं आज आपके साथ बहुत ही स्पेशल और अमेजिंग रिजल्ट देने वाला एलोवेरा नाइट क्रीम शेयर कर रही हूँ, जो कि आपकी रंगत को निखारेगा। और ये एलोवेरा नाइट क्रीम आपके ड्राई स्किन को मॉइस्चराइज़ करेगा। आपके अगर डार्क सर्कल हैं तो आपके डार्क सर्कल को दूर करेगा। एलोवेरा आपकी स्किन को हाइड्रेशन और पोषण देता है। इससे आपकी स्किन का कालापन दूर करने में बहुत ही मदद मिलती है। गाइस, अगर आपकी स्किन पे खुजली है या सनबर्न है, दाने हैं, संक्रमण है या रेडनेस है तो एलोवेरा आपकी इन सब प्रॉब्लम को भी शांत करता है। एलोवेरा जेल में vitamin E, C, beta carotene, minerals, enzyme, salicylic acid, lignin, saponin और एमिनो एसिड से भरपूर होता है। ये स्किन को ग्लोइंग बनाने में मदद करता है। एलोवेरा जेल उम्र के बढ़ते संकेत रिमूव करता है। ये डेड स्किन को हटाकर समय से पहले बूढ़ा होने से रोकता है। ये स्किन और चेहरे पर जादुई निखार आता है। साथ ही डेड स्किन भी दूर होती है और स्किन में निखार लाने के लिए एलोवेरा और विटामिन सी एक बेहतरीन कॉम्बिनेशन है। Guys, aloe vera night cream लगाने से आपका सन टैन रिमूव होता है और अगर आप धूप की वजह से आपकी स्किन ख़राब हो गई है तो आप एलोवेरा का ये जो क्रीम है इसको ज़रूर यूज़ करिएगा, आपकी सारी टैनिंग दूर हो जाएगी। तो चलिए हम देख लेते हैं हम एलोवेरा नाइट क्रीम को कैसे बनाएंगे। इसके लिए हम एक बाउल ले लेंगे या कोई भी एक आप कांच का या प्लास्टिक का कंटेनर ले लीजिए छोटा सा। अब हम इसमें दो टेबल स्पून एलोवेरा जेल डालेंगे। मैं यहाँ पे मार्केट वाला एलोवेरा जेल ले रही हूँ। अगर आप फ्रेश एलोवेरा जेल लेना चाहते हैं तो आप वो भी ले सकते हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे नेक्स्ट इंग्रेडिएंट कॉफ़ी। कॉफ़ी भी हमारी रंगत को निखारने के लिए बहुत अच्छा होता है। कॉफ़ी में स्किन ब्राइटनिंग, वाइटनिंग प्रॉपर्टीज़ होती है। ये हमारे कॉम्प्लेक्शन को निखारता है और ये आपके आंखों के नीचे अगर काले घेरे हैं या डार्क स्पॉट्स हैं, फाइन लाइंस है, Wrinkles है, उसे भी दूर करती है। तो यहाँ पे हाफ टी स्पून हम कॉफ़ी पाउडर लेंगे और उसे भी इसमें ऐड कर देंगे। अब हमें लेना है आमंड ऑयल यानी बादाम का तेल। बादाम का तेल विटामिन ई से भरपूर होता है। इसे Anti-aging cream भी कहा जाता है। हाफ टी स्पून बादाम का तेल हम इसमें ऐड करेंगे। इसी के साथ अब हम नेक्स्ट इंग्रेडिएंट लेंगे रोज़ वाटर। रोज़ वाटर हमारी स्किन को बहुत अच्छे से टोन करता है और ये एक बहुत अच्छा क्लींजर का भी काम करता है। हमारी स्किन पर निखार लाता है और चमक लाता है। हमारी स्किन को चमकदार बनाता है, ग्लो देता है। हाफ टी स्पून ही रोज़ वाटर को इसमें ऐड करेंगे।
और अब हम लास्ट और नेक्स्ट इंग्रेडिएंट डालेंगे विटामिन ई कैप्सूल। ये आपको मार्केट में आसानी से मिल जाएंगे। विटामिन ई एक पोटेंट एंटीऑक्सीडेंट है। विटामिन ई से चेहरे पे गजब का निखार आता है और ये बहुत ही अच्छा मॉइस्चराइज़र है, specially for dry and damage skin के लिए। विटामिन ई स्किन को अंदर से क्लीन करती है, साफ़ करती है, दाग धब्बों को दूर करने में बहुत ही असरदार है, पिगमेंटेशन को और झाइयों को ख़त्म करती है, स्किन को हेल्दी और ग्लोइंग बनाने में बहुत मदद करती है। विटामिन ई का एक हम कैप्सूल लेंगे और इसे किसी सीजर या पिन से आप इसको कट कर लीजिए और इसका सारा ऑयल हम इसमें ऐड कर देंगे। और अब हम सारे इंग्रेडिएंट को अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये देखिए आप, एलोवेरा नाइट क्रीम बहुत ही बढ़िया हमारा बन के तैयार हुआ है। ये मेरा सीक्रेट क्रीम है, मैं इसको एवरी नाइट यूज़ करती हूँ, तो मैंने सोचा आपके साथ भी मैं इसको शेयर करूँ। आपके चेहरे पे अगर डार्क सर्कल्स हैं या चेहरे पे टैनिंग है, सनबर्न है, तो आप इसको ज़रूर यूज़ कीजिए। ये आपके चेहरे की सारे कालेपन को दूर करेगा। विटामिन ई से भरपूर क्रीम बना है ये हमारा। अगर आपके चेहरे पे झुर्रियाँ हैं, झाइयाँ हैं या फाइन लाइंस है, डार्क स्पॉट्स हैं, ये सभी को दूर करेगा। टैनिंग है या चेहरे पे कालापन है, सबको ये रिमूव करेगा क्रीम। चलिए अब मैं आपको इसको अप्लाई करने का तरीका बता देती हूँ। रात को सोने से पहले आपको अपने चेहरे को अच्छे से पहले वॉश कर लेना है और फिर इसके बाद में क्रीम को लेना है और डॉट डॉट करके इस तरह से चेहरे पे लगाना है। पूरे चेहरे पे आपको इसको डॉट डॉट करके इस तरह लगाना है। फिर हल्का हल्का सा इसको ऐसे प्रेस कर देना है, टैप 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 करना है। फिर सर्कुलर मोशन में आपको पाँच मिनट तक मसाज करनी है इसकी। आराम से आप पाँच मिनट तक इसको पूरा दीजिए और आराम से मसाज कीजिए। इस क्रीम को आप एक महीना तक स्टोर करके भी रख सकते हैं और अगर आप फ्रेश एलोवेरा लेते हैं तो उसको आप एक सप्ताह तक स्टोर करके रख सकते हैं, लेकिन उसको आपको फ्रीज़ में रखना होगा। और अगर आप मार्केट वाला एलोवेरा लेते हैं तो आप इसको एक महीना तक बाहर भी स्टोर करके रख सकते हैं। पाँच मिनट मसाज करने के बाद में आपको इसको पूरी रात के लिए ऐसे ही छोड़ देना है और सुबह उठकर आपको नॉर्मल वाटर से पूरे फेस को वॉश कर लेना है और कॉटन टॉवल से पूरे फेस को साफ़ कर लेना है। ये ऐसी सीक्रेट और मैजिकल क्रीम है जो कि ग्लो और वाइटनिंग का ख़जाना है। इस आप इसको एक रात लगाना, फिर देखना आपको एक रात में कितना फ़र्क महसूस होने लगता है। वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर कीजिएगा और चैनल को आपने अभी तक SUBSCRIBE नहीं किया हो तो प्लीज़ चैनल को जल्दी से SUBSCRIBE कर लीजिए।
तो चलिए गाइज़ अब हम चलते हैं सेकंड रेमेडी की तरफ, जो कि है विंटर स्पेशल Ubtan. इस Ubtan को गाइज़ आपको मॉर्निंग में अप्लाई करना है और जो मैंने एलोवेरा का क्रीम आपके साथ शेयर किया है उसे आपको रात में अप्लाई करना है। ये अपना बहुत पुराना नुस्खा है और शादियों में तो एक महीना पहले से ही दूल्हा और दुल्हन के इस तरह Ubtan बनाकर लगाते थे, जिससे उनकी स्किन एकदम से फेयर और चमकदार हो जाती थी और दुल और दुल्हन का रूप एकदम निखर जाता था। ये Ubtan आपकी स्किन को ब्राइटन बनाता है, लाइटन बनाता है और सन टैन को रिमूव करता है। तो चलिए हम देख लेते हैं कि हम Ubtan को किस तरह बनाएंगे। Ubtan बनाने के लिए हम बाउल में सबसे पहले दो टेबल स्पून मैदा लेंगे। मैदे से जो हमारी डेड स्किन होती है वो रिमूव हो जाती है। और अब हम इसमें डालेंगे हाफ टी स्पून हल्दी। हल्दी को शुभ माना जाता है। हल्दी से ग्लोइंग आती है, ब्राइटनेस आती है चेहरे पे। इसी के साथ इसमें हम डालेंगे वन टीस्पून सरसों का तेल। अब हम डालेंगे इसमें वन टेबल स्पून मलाई। मलाई हमारे चेहरे को स्मूथ बनाती है और जिनको भी टैनिंग की प्रॉब्लम है या सन टैन जिनके बहुत ज़्यादा है, डार्क स्पॉट्स हैं चेहरे पे, तो मलाई उसको दूर करने में बहुत मदद करती है। अब हम इसमें तीन टेबल स्पून दूध डालेंगे, लेकिन हम इसमें थोड़ा-थोड़ा करके दूध डालेंगे और एक इसका स्मूथ सा पेस्ट तैयार कर लेंगे। अभी मैंने यहाँ पे एक टेबल स्पून दूध डाला है और अब हम इसको मिक्स कर लेंगे और फिर हमको जैसे भी ज़रूरत महसूस होगी तो हम इसमें दो टेबल स्पून और दूध डालेंगे और इसकी कंसिस्टेंसी को चेक कर लेंगे और एक इसका स्मूथ सा Ubtan बना के तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर हमारा Ubtan बन के रेडी है। आप इसकी कंसिस्टेंसी देखिए, बस इस तरह से आपको इसकी कंसिस्टेंसी रखनी है। और चलिए अब हम नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ चलते हैं। तो अब हमें Ubtan को अपने पूरे फेस पे, गर्दन पे, हाथों पे सब जगह अप्लाई करना है और आपका पूरा फेस इससे कवर होना चाहिए। आपकी स्किन है, इसके लिए ये Ubtan बहुत ही बेनिफिशियल रहेगा। आपके चेहरे पे जो कालापन है या आपके जो सन टैन है, पिगमेंटेशन है या डार्क स्पॉट्स हैं, स्किन डल हो गई है, रंग काला पड़ गया है, ये सब आपके इस Ubtan को लगाने से एकदम साफ़ हो जाएगा। बस आपको पूरे फेस, गर्दन, हाथों पे इसको लगाना है और फिर आपको पंद्रह मिनट के लिए इसको ऐसे ही छोड़ देना है। इसको थोड़ा और इसमें जो हमने इंग्रेडिएंट्स मिलाए हैं, ये इंग्रेडिएंट आपकी स्किन को फेयर बनाएंगे, कालापन दूर करेंगे, सन टैन को दूर करेंगे और आपका चेहरा एकदम से चमकदार और एकदम फेयर हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं कि ये Ubtan आधा सूख गया है। तो जब आपके चेहरे पे Ubtan आधा सूख जाए तब आपको इसको इस तरह से रब करते जाना है। ये देखिए आप, इस तरह से आपको स्लो मोशन में रब करते जाना है और अपने पूरे फेस और गर्दन से इसको रिमूव करना है। मैं आपको जल्दी जल्दी करके बता रही हूँ, बट आपको स्लो मोशन में आराम आराम से जब इस तरह से आप इसको रब कर कर के और Ubtan को रिमूव कर रहे होंगे तो आप खुद देखेंगे कि आपकी डेड स्किन सारी हट रही है और आपकी स्किन एकदम चमकीली होती जा रही है और स्मूथ सी होती जा रही है। ये देखिए आप, कितनी स्किन चमकीली और एकदम फेयर नज़र आ रही है।
आप चाहें तो इस Ubtan को डेली यूज़ कर सकते हैं, लेकिन आजकल टाइम की बहुत शॉर्टेज होती है तो हम इसको रोज़ अप्लाई नहीं कर सकते हैं। तो आप इसे हफ्ते में एक बार या दो बार, आपको जैसे भी टाइम मिलता है आप उस हिसाब से इसको यूज़ कीजिए और फिर अपने चेहरे का कमाल देखिए। चेहरे और गर्दन से पूरे Ubtan को रिमूव करने के बाद में हम इसे नॉर्मल वाटर से चेहरे को और गर्दन को वॉश कर लेंगे। तो गाइज़ आजकल जो स्किन केयर मैं फॉलो कर रही हूँ ये बहुत ही अमेजिंग रिज़ल्ट देता है, बहुत ही इंस्टेंट रिज़ल्ट इसके मिलते हैं। आप देख सकते हैं स्किन बहुत अच्छे से क्लीन हुई है और स्किन बहुत ज़्यादा शाइन कर रही है, स्किन एकदम से सॉफ्ट भी हो गई है। सच में गाइज़ इससे आपकी स्किन ना तो काली पड़ेगी ना डल लगेगी और टैन तो बिल्कुल रिमूव हो जाएगा। और जो स्किन आपकी डल सी हो गई है, चमक खो सी गई है, निखार आ जाएगा और आपकी स्किन एकदम ग्लो करने लगेगी। तो आप इस रेमेडी को ज़रूर यूज़ कीजिएगा और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो आप इसे एक लाइक ज़रूर कीजिएगा और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। और आपने चैनल को अभी तक SUBSCRIBE नहीं किया हो तो प्लीज़ इस चैनल को भी SUBSCRIBE कर लीजिएगा। मैं मिलती हूँ आपसे एक नेक्स्ट रेमेडी के साथ, तब तक के लिए बाय।